नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel Digi Seva में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं pm Vishwakarma yojana में हितग्राही का पंजीयन किस प्रकार से करते हैं इस बारे में बात करेंगे। आवेदन करने से पहले आप इस योजना की एज लिमिट, एलिजिबिलिटी और बेनिफिट्स के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और आई बटन पर हमारी वीडियो की लिंक मिल जाएगी जिसे आप देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस पे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हमारे अपकमिंग वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिल सके। रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको लॉगिन पे क्लिक करना है, then CSC registered artist पे क्लिक करना है। इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप रजिस्ट्रेशन वाले पेज पे चले जाएंगे। तो थोड़ी देर वेट कीजिए, ये रजिस्टर्ड नाउ वाला पेज आ गया है। फैमिली में कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉई है तो आप इस योजना के पात्र नहीं है तो आपको नो पे क्लिक करना है। साथ ही आपने कोई गवर्नमेंट की क्रेडिट स्कीम जैसे पीएम स्वनिधि या मुद्रा जैसी योजना का लाभ लिया है तो भी आप नो पे क्लिक करेंगे, तभी आप इस योजना का लाभ ले पाएंगे। फिर उसके बाद ये जब पेज आएगा आधार वेरिफिकेशन वाला, तो आपको ऊपर रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर है आधार पे, उस मोबाइल नंबर को और आधार नंबर को फिल करना है। आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल पे ओटीपी आएगा, यहाँ पर आपको उस ओटीपी को फिल कर देना है। देन आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हमारा ओटीपी आ चुका है। यहाँ पर हम अपने ओटीपी को फिल कर देते हैं और कंटिन्यू बटन पे क्लिक करते हैं। थोड़ी देर प्रोसेस होने में समय लगेगा। उसके बाद आपको आधार वेरिफिकेशन यानी बायोमेट्रिक मैंडेटरी है यहाँ पर वेरिफिकेशन कराना, तो आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे और इस तरह से बायोमेट्रिक को कैप्चर करेंगे। अगर आपके पोर्टल पे डिवाइस काम नहीं कर रही है तो ये यूआरएल है, मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेक कर सकते हैं कि आपकी डिवाइस यहाँ पर वर्क कर रही है या नहीं। अगर आपकी डिवाइस वर्क नहीं कर रही है तो एक पॉपअप बॉक्स आएगा, तो ये यूआरएल जो यहाँ पर दिया हुआ है आप इसे कॉपी करके वहाँ पर पेस्ट कर देंगे तो आपकी डिवाइस वहाँ पर वर्क करने लगेगी। तो जैसे कि हमारी डिवाइस यहाँ पर वर्क कर रही है और हमारा बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन सक्सेस हो चुका है और उसके बाद हमारा ये एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो चुका है, जिसमें ज़्यादातर हमारी जो आधार के संबंधित डिटेल है वो ऑटोमेटिक फिलअप हो जाती है। उसके बाद हमें मैरिटल स्टेटस फिल करना होता है। तो जो भी वैवाहिक स्थिति होगी, सिंगल, मैरिड या विडो, डाइवोर्स, तो आप यहाँ पर ऑप्शन को देख के चूज़ कर लेंगे। उसके बाद कैटेगरी, आप किस कैटेगरी में से बिलोंग करते हैं, S C, S T, O B C या जनरल, तो आप ये सेलेक्ट करेंगे। देन दिव्यांगजन हैं या नहीं, ये आप सेलेक्ट करेंगे। आपका बिजनेस सेम स्टेट पे है जिस पे जो भी एड्रेस आपके आधार पर है तो आपको यस करना है, अदरवाइज़ आप नो पे करेंगे। और उसके बाद आपको कुछ और भी डिटेल आपको सिंपली ऑप्शन में पूछे जाएंगे। आपका कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पर दिया होगा तो वो आप यहाँ फिल करेंगे। आपसे आपका पैन नंबर मांगा जाएगा जो कि ऑप्शनल है, तो वो भी आप यहाँ पर फिल कर देंगे। उसके बाद आपकी फैमिली डिटेल भी यहाँ पर पूछी जाती है, जिसके लिए आपको अपना राशन कार्ड नंबर डालना होता है और फेस डाटा पे आप क्लिक करेंगे तो आपके मेंबर की लिस्ट आ जाएगी। अदरवाइज़ आप एड रो वाली बटन है, इस पर क्लिक करके मैनुअली जो भी मेंबर हैं आपके परिवार के सदस्य हैं तो वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जिसमें आपको उनका नाम, आपका रिलेशनशिप और आधार नंबर फिल करना है। रिलेशनशिप यानी कि आप अपने पति, पत्नी या अविवाहित ऐसे बच्चे जो 18 वर्ष से कम के हैं तो वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक मेंबर का नाम फिल कर देता हूँ। रिलेशनशिप हमने यहाँ पर डाल दिया और आधार नंबर को भी फिल कर दिया। और जैसे कि हमारा आधार से एड्रेस ले लिया गया है, हमारा करंट एड्रेस भी सेम है तो इस पर हम सेम पे कर देंगे। आ, क्या आप ग्राम पंचायत के अंतर्गत आते हैं? अगर यस तो आप यस, अदरवाइज़ अर्बन में आते हैं तो आप नो पे क्लिक करेंगे। और ग्राम पंचायत में सेलेक्ट करने के बाद आपको अपनी तहसील या ब्लॉक और अपनी ग्राम पंचायत को ड्रॉप डाउन में से सेलेक्ट करके फिल करना होगा। उसके बाद आपका जो पेशा है, जो भी 18 व्यवसाय हैं जो इस योजना के अंतर्गत आपको राइट की ओर दिख रहे हैं वो आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हमने टेलर सेलेक्ट किया है और ये कॉन्सेंट है जो कि मैंडेटरी है, इस पर हम टिक मार्क कर देंगे। क्या हमारा बिजनेस एड्रेस भी सेम है तो यहाँ पर हम सेम करेंगे, अदरवाइज़ हम जो भी हमारा बिजनेस का एड्रेस है वो फिल करेंगे और नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। हमारा ये पेज सेव हो जाएगा, हम नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पर हमें सबसे पहले अपने सेविंग बैंक अकाउंट की डिटेल डालनी है, तो हम अपने बैंक को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, आईएफएससी कोड डाल के और सर्च बटन पे क्लिक करेंगे। हमारे ब्रांच का जो है नाम यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद दो बार हमें अपना सेविंग अकाउंट का नंबर फिल करना होता है, तो हम इसे बारी बारी से फिल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्रेडिट सपोर्ट के बारे में पूछा जाता है, क्या आप क्रेडिट सपोर्ट यानी कि लोन लेना चाहते हैं, तो मे बी लेटर भी कर सकते हैं। अगर आप यस करते हैं तो यहाँ पर आपको मिनिमम पचास हज़ार अमाउंट और मैक्सिमम एक लाख का अमाउंट यहाँ पर आपको फिल करना होता है। तो ये हमने यहाँ पर फिल कर दिया एक लाख। क्या हम सेम बैंक से जिस पे हमारा सेविंग अकाउंट है उससे लोन लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर हमने यस कर दिया।
जैसे कि
हमने लोन अमाउंट फिल कर दिया है तो हम उस लोन को क्यों लेना चाहते हैं, अपने बिजनेस के लिए, इक्विपमेंट को परचेज करने के लिए, वर्किंग कैपिटल के लिए या अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, ये हमें फिल करना है। अगर हमारा पहले से कोई लोन है यहाँ पर जो आउटस्टैंडिंग है तो यहाँ हम फिल कर सकते हैं, ये ऑप्शन भी ऑप्शनल है। यहाँ अगर आप डिजिटल इंसेंटिव यानी हर ट्रांजैक्शन पे एक रुपये आपको इंसेंटिव के तौर पे लेना है तो आप यहाँ पर डिजिटली एक्टिव पे यस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको उस मोबाइल नंबर जिस पे आप ये अपना यूपीआई वगैरह चलाते हैं, यहाँ पर आप उस नंबर को और यूपीआई आईडी यहाँ पर फिल कर देंगे और उसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे।
यहाँ पर आपको इस स्कीम के बेनिफिट के बारे में बताया जाता है कि आप यहाँ पर बेसिक ट्रेनिंग के लिए एलिजिबल हैं जो कि फाइव डे स्किल ट्रेनिंग होगी और एडवांस जो कि पंद्रह दिन के लिए होगी। इसके अलावा आप टूल किट के लिए आपको पंद्रह हज़ार रुपये जो दिया जाएगा। और marketing support अगर आप किसी तरह का चाहते हैं कि अपने प्रोडक्ट को ई कॉमर्स पोर्टल पे ऑनबोर्ड कराना चाहते हैं, क्वालिटी का कोई सर्टिफिकेशन चाहिए, आप ट्रेड फेयर यानी मेले वगैरह में जो कि व्यवसाय मेले, व्यावसायिक मेले होते हैं उस पर अपने प्रोडक्ट को सेल करना चाहते हैं, ब्रांडिंग करना चाहते हैं, अगर आपको किसी प्रकार का सपोर्ट चाहिए तो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं या आप इसे अनटिक करके छोड़ सकते हैं और आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। फाइनली जो सारा कुछ आपने एप्लीकेशन भर दिया, ये कुछ डिक्लेरेशन होते हैं, इन्हें आपको पढ़ के और इस कॉन्सेंट पे टिक करके सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगी और आपका एप्लीकेशन और सबमिट होने के बाद आपके आवेदन का जो नंबर होगा, एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर आपको दिख जाएगा। इस नंबर को आपको नोट डाउन कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर डन बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आपके एप्लीकेशन की जो प्रोसेस है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाती है। डन बटन क्लिक करने के बाद आपको एक नया डैशबोर्ड दिखाई देगा। यहाँ पर आपके जो भी प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है उनके स्टेप आप देख सकेंगे। जैसे कि यहाँ पर आधार ई के वाई सी स्टेप वन में कंप्लीट हो चुका है, स्टेप टू में हमारा रजिस्ट्रेशन हो चुका है, स्टेप थ्री यानी कि हमारा अभी जो सर्टिफिकेट है और ये आईडी प्रूफ है, ये दोनों अभी जनरेट होने बाकी है। साथ ही एक क्यूआर कोड जो संभवतः डिजिटल पेमेंट का इंसेंटिव के लिए होगा तो वो भी यहाँ पर जनरेट होगा। और लेफ़्ट साइड भी कुछ आपको ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे कि credit support, digital incentive, skill training, इसके बारे में भी आप यहाँ पर देख सकेंगे। तो इस तरह से आप भी अपने आवेदन को आसानी से फिलअप कर सकते हैं और इस योजना का लाभ सीएससी के माध्यम से अपने हितग्राहियों को दिला सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलें। मैं फिर मिलता हूँ किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।